त्योहारों के समय रेलवे से घर जाने का प्लान बना चुके हैं, तो ये वीडियो मिस्स मत करना। दरसल रेलवे प्रशासर ने यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए खास इंतजाम किये हैं, साथ ही कुछ निर्देश भी जारी किये हैं। ये गाइडलाइन्स खास कर उन यात्रियों के लिए हैं, जो दिवाली या छट पर ट्रेन के जरी अपने घर जाने वाले हैं, इस दोरान अगर आप पठाके ले जाने की तयारी कर चुके हैं, तो आपको साफधान रहने की जरूरत है। क्यों और कैसे? चलिए आपको इस वीडियो में समझाते हैं। क्यों हार खुशी और रोश्नी का प्रतीक है, लेकिन इस खुशी के दोरान अपनी और अपने सहे यात्रियों की सुरक्षा का ध्यान रखना बेहद जरूरी है। इस मौके पर यात्रियों को सलहा दी जाती है कि वो ट्रेन में ट्रावल करते समय पटाखे ना लेकर जाएं। साथ ही रेलवे परिशन में भी किसी भी तरह का पटाखा ना जलाएं। दरसल उन्होंने ये साफ कहा कि पटाखों के साथ यात्रा करना गैर कानूनी है। अगर किसी यात्री को ऐसा करते हुए पकड़ा जाता है तो उस पर रेलवे आक्ट की धारा 164 के तहट मुकदमा चलाया जा सकता है। इस दौरान किसी यात्री को पटाखों के साथ पकड़ा जाता है तो क्या होगा चलिए अब ये भी जान लीजिए। रेलवे में ट्रावल करते समय अगर आप पठाखों के साथ पकड़े जाते हैं तो आप कानूनी दंड के भागी बनेंगे। आपको तीन साल के लिए जेल की सजा या हजार रुपए का फाइन भरना होगा। आपको बता देते हैं कि DRM ने सभी रेलवे स्टेशनों पर सुरक्षा इजेंसियों को इस मुद्दे पर सतर करहने के निर्देश दिये हैं। सीनियर DCM यानि डिवीजनल कमर्शियल मैनेजर विकास खेडा ने ये भी बताया कि ट्रेन में यात्रा करते समय पठाखे और गये सिलेंडर ले जाना पूरी तरहां से मना हैं। इसके अलावा पार्सल वैन में भी इन चीजों की बुकिंग नहीं की जा सकती। पार्सल ब्लॉक में काम करने वाले सुपरवाइजर और बागी करमचारियों को बताया गया है कि वो सेव जड़ने के लिए सकती से नियमों का पालन करें। इसका मतलब है कि उन्हें इन चीजों को रोकना होगा और सही तरीके से काम करना होगा ताकि यात्रा सेव बनी रहे। त्योहारों के समय रेलवे में यात्रियों की भीड ज्यादा होती है ऐसे में किसी भी तरह की प्रॉब्लम से बचने के लिए पठाकों के साथ ट्रावल ना करें। आपको ये जानकारी कैसी लगे हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें लोकल एटीन।